The question is, find the sum of the infinite series, इसका infinite term का sum find करना है, 3 by 1 square into 2 square, plus 5 by 2 square into 3 square, plus 7 by 3 square into 4 square, plus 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 and so on, ये लिखा हुगा है, तो देखो इसका जो inner term है, वो हम सबसे परे लिखते हैं, inner term, इसका pattern क्या हो जाएगा? इसकार, नीचे देखो, 1 square 2 square उपर 3 है, 2 square 3 square उपर 5 है, 3 square 4 square उपर में 7 है, तो नीचे तो एक का difference है, लेकिन उपर एक का difference नहीं है, है ना? तो नीचे में क्या हो जाएगा? नीचे में देखो, नीचे में inner term जो होगा, first term का 1 है, second term का 2 है, third term का 3 है, inner term का होगा? n square होगा न n square उसके बगल में कितना है एक ज्यादा मतलब n plus 1 का square और उपर में कितना है 3 5 7 यह तो odd है तो कितना होगा यह यह होता है 2n plus 1 odd है न यह होता है 2n plus 1 देख लो n का 1 रखो 3 आ जाएगा 2 रखो 5 आएगा 3 रखो 7 आ जाएगा ऐसे तो यह होगा एन टम ठीक है अब यहाँ पर n plus 1 का square है और n square है इसका difference side में करके देख लो कितना आता है n plus 1 का square minus n square अगर करेंगे तो यह होगा n square plus 2n plus 1 minus n square तो कितना बचेगा यह बचेगा 2n plus 1 ना तो वह ही 2n plus 1 उपर लिखा हुआ है इसलिए उस 2n plus 1 को हम ऐसा लिख देंगे n plus 1 का square minus n square जिसका value 2n plus 1 ही आ रहा था अब देख ऐसा क्यों करेंगे ताकि अगर इसको हम separate separate divide करेंगे n plus 1 का square by नीचे पूरा minus n square by नीचे पूरा तो tn equal to आ जाएगा 1 by n square minus 1 by n plus 1 का square इतना आएगा ठीक है अब अगर हम गगो summation करना है तो t1, t2, t3 find करना पड़ेगा देख़ो t1 कितना आएगा t1 मतलो n का वलो 1 रखो 1 by 1 का square minus 1 by 2 का square ठीक है t2 कितना आएगा t2 आएगा 1 by 2 का square minus 1 by 3 का square ठीक है t3 कितना आएगा इसी तरीके से 3 का square minus 1 by 4 का square होगा इसी तरीके से tn लिख दो इसी तरीके से अगर tn लिखेंगे and so on so on तो tn तो tn इकोल to होगा 1 by n square minus 1 by n plus 1 का square अब सब का summation कर दो जब हम find करेंगे सब का sn sn equal to क्या होता है summation tn होता है जब sn find करेंगे तो pattern देखो कौन-kौन सब पाइटन कट रहा है यह वाला pattern cut रहा यह वाला pattern यह वाला pattern यह कट जाएगा यह कट जाएगा तो क्या के बच जाएगा यहां बच जाएगा सुरू में 1 by 1 square मतलब 1 बच जाएगा minus यहां हो जाएगा 1 by n plus 1 का square आ गया तो यह होगा answer आसान था ना सोई जी question तो देखो question जो देखके लगा था पुरा complex question है लेकिन जब solve करेंगे अच्छे से method से तो answer बहुत आसानी तरीके से आ जाता है यह हो गया इसका answer हो क्या